हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हैशटैग सक्सेस विद दीपक में। आज जो हम टॉपिक लेके आ रहे हैं वो बोन जॉइंट डिसऑर्डर से रिलेटेड है। किसमें? बच्चों में, ठीक है। आर्थोपेडिक इसको कहा जाता है, ठीक है। अब इसमें हम क्या देखेंगे? Growth and development. तो जैसा कि पता है 95 परसेंट पॉपुलेशन में टू एच डी नॉर्मल में माना जाता है। अब एच डी का क्या मतलब है? तो जब growth असेसमेंट करते हैं ना तो उसमें स्टैंडर्ड डेविएशन देखा जाता है, तो वो नॉर्मल माना जाता है टू एच डी तक रहे तो, ठीक है। अब अब क्या है, तो अब अब एबनॉर्मलिटी जाना वो भी पेडियाट्रिक्स का, तो पेडियाट्रिक्स मतलब बच्चे, ठीक है। तो हर बहुत तरीके से होते हैं। तो जो पहला एबनॉर्मलिटीज होता है या प्रॉब्लम होता है वो कोजेनाइटल केस में होता है, ठीक है। तो कोजेनाइटल जब बच्चा जन्म ले रहा है, ठीक है, हेरिडेटरी जो पेरेंट्स से आ रहा है, तो हेरिडेटरी और कोजेनाइटल में बहुत डिफरेंस है, ठीक है। तो कोजेनाइटल जब प्रॉब्लम होगा उसमें कौन कौन सा हो, तो इसको दो कैटेगरी में बांटा गया है, ठीक है। एक क्या है तो प्रोडक्शन प्रॉब्लम है, दूसरा क्या है पैकेजिंग प्रॉब्लम है। प्रोडक्शन प्रॉब्लम में क्या होता है, एबनॉर्मलिटीज कहाँ पे आती है, क्या से आती है, तो जो एबनॉर्मलिटीज आती है प्रोडक्शन प्रॉब्लम में वो मेल फॉर्मेशन, मतलब कोई भी फॉर्म कोई बॉडी बनने में प्रॉब्लम होता है, डिस्प्लेसिया मतलब सही से नहीं बन पाता या डिसरप्शन के कारण होता है। तो ये क्या है, सही होता है? नहीं, ये जो प्रोडक्शन प्रॉब्लम है वो रिजॉल्व नहीं होता है स्पॉन्टेनियसली, ठीक है। लेकिन जो पैकेजिंग प्रॉब्लम है, जैसे कि बच्चा जन्म ले रहा है उसको चोट लग गया, क्या से, तो पेल्विक बोन से, या जब हम चेक करते हैं, क्या चेक करते हैं ना बच्चा कहाँ पर है, फिंगर डाल के उसमें उसको चोट लग गया, वो मैकेनिकल चीज़ हो गया, मतलब बाहर से किसी चीज़ से चोट लगना, बाहर से नहीं मैंने किसी भी चीज़ से चोट लगने के कारण जो डिफॉर्मेशन होना, ठीक है। तो वो क्या होता है, वो सही हो जाता है टाइम के साथ, लेकिन प्रोडक्शन प्रॉब्लम नहीं होता है। चलिए आते हैं इन utero positioning. In utero positioning क्या होता है, जब बच्चा यूट्रस में होता है, ठीक है। तो जो नॉर्मल पोजीशन जो होता है बर्थ के समय वो क्या होता है, एंटीरियर पोजीशन, मतलब जो पेल, और ये तो आपको पता ही है कि कौन सा ये प्रेजेंटेशन होना चाहिए, तो सिफेलिक, ये नॉर्मल में आता है, मतलब सर जो है आपके पेल्विस के पास रहे, ठीक है। और जब बच्चा का फेस रहे वो माँ के बैक की ओर, और जो बच्चा का बैक रहे वो माँ के पेट की ओर, तो वो नॉर्मल पोजीशन माना जाता है, ठीक है। तो क्या कह रहा है ना कि जब बच्चा पैदा होता है, जब बच्चा पैदा होने वाला रहता है तो उसका जो, या जो बच्चा पेट में रहता है, पहले पेट में रहता है, तो उसका जो बोन या जॉइंट का development होता है ना वो टेम्प्रोरी होता है, ठीक है। तो टेम्प्रोरी जॉइंट या मसल में क्या हो गया, कॉन्ट्रैक्चर हो गया। अब कॉन्ट्रैक्चर का मतलब क्या होता है, तो कॉन्ट्रैक्चर का मतलब होता है ना कि ये एक कंडीशन है जिसमें क्या हो जाता है ना, मसल, टेंडन या अदर टिश्यू छोटे हो जाते हैं या हार्ड हो जाते हैं, जिसके कारण क्या होता जाता है, ज्वाइंट में डिफॉर्मिटीज आ जाती है, मतलब प्रॉब्लम आ जाता है। ठीक है, तो आप समझ गए कि कॉन्ट्रैक्चर क्या है। तो बच्चा जब जन्म लेने वाला है, ठीक है, तो उसमें क्या हो गया, उसके हिप में, हिप में क्या हो गया, बीस से तीस डिग्री क्या हो गया, टॉर्सन आ गया। जैसा कि पता है कि टॉर्सन कहाँ पे होता है, तो टॉर्सनल अलाइनमेंट होता है लॉन्ग बोन में। ठीक है, टॉर्सन मतलब क्या हो जाना, मतलब थोड़ा सा हल्का सा ट्विस्ट हो गया है। ठीक है, तो ये मेनली ज़्यादा कहाँ होता है, लोअर एक्सट्रीमिटीज या अपर एक्सट्रीमिटीज में, याद रखिएगा हमेशा लोअर एक्सट्रीमिटीज में ज़्यादा होता है। ठीक है, तो मान लीजिए कि जो आपका हिप है उसमें क्या हो गया, बीस से तीस डिग्री मोच आ गया, थोड़ा सा टॉर्सन हो गया, या आपका जो नी फ्लेक्शन है ना उसमें कॉन्ट्रैक्चर मतलब प्रॉब्लम आ गया। ठीक है, तो मेनली जो बच्चे रहते हैं यूट्रस में वो फ्लेक्शन पोजीशन में रहते हैं, मतलब उनका हाथ पैर दोनों मुड़ा हुआ रहता है। ठीक है, तो वो क्या होगा, वो प्रॉब्लम क्या सॉल्व होगा? हाँ, वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है चार से छः मंथ में। ठीक है, कितने मंथ में? तो चार से छः मंथ में वो सॉल्व हो जाता है। ठीक है, कौन सा? तो जो हिप का टॉर्सन होता है या नी फ्लेक्शन कॉन्ट्रैक्शन होता है। अब आते हैं हिप का, किन वो फुल टर्म के लिए था। अब कोई भी न्यू बॉर्न बेबी है, ठीक है, उसका हिप में कितना एक्सटेंशन हो जाता है, 80 से 90 डिग्री क्या हो जाता है, एक्सटेंशन हो जाता है। और उसका जो इंटरनल रोटेशन है वो टेन से जीरो से टेन डिग्री तक ही हो जाता है, मतलब लिमिटेड हो जाता है, वो ज़्यादा मूव नहीं कर पाता है। तो क्या वो सही होगा? हाँ सही होगा। कब? तो थ्री से फोर मंथ में। ठीक है, और कभी-कभी क्या होता है, लोअर लेग पूरी तरह अंदर की ओर इनवर्ड, उसमें क्या हो जाता है, टॉर्सन हो जाता है, जिसको इंटरनल टिबियल टॉर्सन भी कहते हैं। तो वो भी क्या होता है, सही हो जाता है तीन से चार मंथ में लगभग सारे चीज़ सही हो जाते हैं, क्योंकि ये जो चेंजेज आए हैं ना, ये फिजियोलॉजिकल चेंज है, पैथोलॉजिकल नहीं, इसलिए ये रिजॉल्व हो जाते हैं। मेनली फेस है जो डिस्टॉर्ट, कभी कभी फेस भी डिस्टॉर्टेड होता है, लेकिन मेनली जो स्पाइन और जो अपर एक्सट्रीमिटीज है वो लेस इफेक्ट, अफेक्ट होते हैं क्या में, यूट्रो पोजीशन में। ठीक है, तो अफेक्ट कौन कौन सा होता है, तो कुछ फेस हो जाता है और मेनली लोअर एक्सट्रीमिटीज। चलिए अब आते हैं क्या है, कुछ टर्मिनोलॉजी है जिसको आपको समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये बेसिक बेसिक चीज़ें ही बहुत ही कंफ्यूज करती है। जैसे कि कोजेनाइटल और हेरिडेटरी में प्रॉब्लम था, तो हम पहले मैं ही दोनों को सेम समझती थी, लेकिन बाद में पता चला जो कोजेनाइटल प्रॉब्लम है ना वो ड्यूरिंग द बर्थ होता है, और जो हेरिडेटरी है मतलब हमारे पापा में प्रेजेंट है वो हमारे में आ गया, वो दिन के म्यूटेशन के कारण होता है। ठीक है, डिफॉर्मेशन क्या होता है, स्ट्रक्चर नॉर्मल है, लेकिन गलती से चोट लग गया या कुछ मैकेनिकल फोर्स हो गया तो उसका शेप क्या हो जाएगा? बदल जाएगा, उसको कहते हैं डिफॉर्मेशन। जैसे कि जब ये बच्चा को हम ये गायनोकोलॉजी जब बच्चे को चेक करते हैं ना कि बच्चा पेल्विक में आया कि नहीं आया फिंगर डाल के, तो कभी कभी क्या होता है वो चोट लग जाने के कारण उसका हेड क्या हो जाता है, फूल जाता है, स्वेलन आ जाता है। तो क्या वो ये प्रॉब्लम है? नहीं, वो नॉर्मल स्ट्रक्चर ही थोड़ा सा फूल गया है, उसी को कहते हैं डिफॉर्मेशन। ठीक है, डिफॉर्मिटीज क्या होता है, जो अगर क्या कह रहा है, body part alter in shape from normal outside the normal range, मतलब जो नॉर्मल रेंज है उससे थोड़ा ये ज़्यादा हो जाए, अल्टर हो जाए उसके शेप में, तो उसको कहते हैं डिफॉर्मिटीज। डेवलपमेंटल, डेवलपमेंटल तो आपको अच्छे से समझ में आया आ रहा होगा, टाइम के साथ जो development होता है, जैसे कि जब बच्चा पैदा होता है तो वो ये बैठ नहीं पाता है, तो उसमें development हो गया नौ महीना बाद कि वो बैठ जाएगा। ठीक है, फिर एक महीना दस महीना बाद क्या होगा कि बच्चा चलने लगेगा, तो ये क्या है, टाइम के साथ development हो रहा है। ठीक है, अब क्या कह रहा है, डिसरप्शन। डिसरप्शन क्या होता है कि स्ट्रक्चर अंडरगोइंग नॉर्मल development, मतलब स्टार्टिंग में क्या है, स्ट्रक्चर जो नॉर्मल development होना चाहिए वो क्या हो जाएगा, एकाएक उसका development स्टॉप हो जाएगा। ठीक है, उसी को डिसरप्शन कहेंगे। डिस डिस्प्लेसिया मतलब जैसे कि हमारा क्या है, हैंड में क्या है, डिस्प्लेसिया में क्या होता है ना, मसल कुछ भी है जो अच्छा से नहीं बन पाना, जैसे हमारा हैंड में मसल सब दिख रहा है, लेकिन डिस्प्लेसिया वाला पेशेंट में ऐसा लगेगा कि मांस ही नहीं है हमारे हाथ में, मतलब कुछ का सही से नहीं बनना। ठीक है, मेल फॉर्मेशन मतलब जो उसका स्ट्रक्चर है ना उसमें प्रॉब्लम आ जाना। ठीक है, उसका स्ट्रक्चर सही से नहीं बन पाता है। चलिए अब आते हैं क्या में, तो growth एंड development में। growth एंड development में क्या कह रहा है कि जो growth एंड development है उस वो क्या में हेल्प करता है, तो ट्रीटमेंट में हेल्प करता है, ट्रीटमेंट स्ट्रेटजी, जैसे कि जो बच्चा है उसमें growth सही तरीके से हो रहा है कि नहीं हो रहा है। growth ही एक सब्जेक्ट है, देखिए यहाँ पे क्या है, growth एक सब्जेक्ट है जिसमें बहुत चीज़ इंक्लूडेड है। ठीक है, बहुत से वेरिएबल फैक्टर हैं, जैसे कि जेनेटिक, अगर सही से growth नहीं हो रहा है तो क्यों नहीं हो रहा है, तो या तो जीन का प्रॉब्लम होगा, या वो सही से उसको न्यूट्रिशन नहीं मिला, या जनरल हेल्थ में प्रॉब्लम होगा, इंडोक्राइन स्टेटस मतलब जैसे कि पिट्यूटरी हार्मोन ये सब के कारण भी प्रॉब्लम हो सकता है, या तो मैकेनिकल फोर्स के कारण, या फिजियोलॉजिकल एज के कारण, ये सब के कारण मेनली growth में क्या होता है, प्रॉब्लम होता है। ठीक है, तो growth में क्या होता है, दो growth वेरी करता है, हर जगह वेरी करता है।
कभी कभी दो एनाटॉमिकल रीजन में भी और कभी कभी दो बोन सेम रीजन में रहेगा लेकिन दोनों बोन अलग अलग रहेगा। तो growth वेरी करेगा हर तरीके से, बहुत लार्ज वेराइटी में growth वेरी करता है, ठीक है। तो पहले बोन फॉर्मेशन, तो जैसा कि हम कह जानते हैं बोन फॉर्मेशन को ही क्या कहा जाता है, ऑसिफिकेशन। ये दो तरह से होता है, ठीक है। पहला क्या है, इंडो क्रो, क्या है, इंडो क्रोन कॉन्ड्रल ऑसिफिकेशन। दूसरा क्या है, इंट्रा मेम्ब्रेनस ऑसिफिकेशन, ठीक है। इंडोक्रोंड्रल ऑसिफिकेशन कहने का क्या मतलब है कि सबसे पहले क्या होगा, मेसेनकाइमल सेल पहले क्या बनेगा, कार्टिलेज बनेगा। कार्टिलेज के बाद क्या बनेगा, तो कार्टिलेज के बाद वो बनेगा, पहले क्या बनेगा, वो बोन, कार्टिलेज बनेगा, कार्टिलेज के बाद वो बोन बनेगा। लेकिन जो इंट्रामेम्ब्रेनस है उसमें डायरेक्ट क्या होता है, बोन बनता है, कार्टिलेज नहीं बनता, डायरेक्ट बोन बनता है, ठीक है। अब क्या कह रहा है कि अब इसको एक्सप्लेनेशन में देखते हैं, ठीक है। तो इंडोक्रोन क्रोंड्रल ऑसिफिकेशन में क्या होता है, मेसेनकाइमल सेल। अब ये मेसेनकाइमल सेल होता क्या है, तो ये मस, जो मेसेनकाइमल सेल है वो मल्टीपोटेंट स्टेम सेल है, जो क्या, क्या कहाँ पाया जाता है, बोन मैरो में पाया जाता है। और ये क्या करता है, ये रिपेयर करता है या बनाता है किसको, तो स्केलेटन टिश्यू को। स्केलेटन टिश्यू में कौन कौन आ जाएगा, तो कार्टिलेज, बोन या फैट जो पाया जाता है बोन मैरो में, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होइएगा, ये है मल्टीपोटेंट स्टेम सेल जो क्या बनाता है, वही ये स्केलेटन टिश्यू को बनाता है। एक होता है हेम, क्या, हेमेटोपोएटिक स्टेम सेल जो क्या बनाता है, ब्लड बनाता है, ठीक है। तो ये क्या है, मेसेनकाइमल सेल क्या कर रहा है, का, क्या हो रहा है उसमें, कॉन्ड्रोजिनेसिस। कॉन्ड्रोजिनेसिस मतलब क्या होता है, कार्टिलेज का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो वो क्या कर रहा है, कॉन्ड्रोजिनेसिस के प्रोसेस से कार्टिलेज का फॉर्मेशन कर रहा है और उसके बाद बाद में मैच्योर होके वो बोन का फॉर्मेशन करेगा। ये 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 प्रोसेस किसके अंदर होता है, तो इंडोकॉन्ड्रल ऑसिफिकेशन के अंदर होता है, ठीक है। ये तो इसमें एग्जाम्पल क्या है, तो एक्सियल या अपेंडिकुलर बोन, कौन कौन सा, एक्सियल या अपेंडिकुलर स्केलेटन इसके अंदर आता है, ठीक है। किसके अंदर, तो इंडोकॉन्ड्रल ऑसिफिकेशन के अंदर, समझ गए, ठीक है। अब आते हैं कौन सा, मेम्ब्रेनस ऑसिफिकेशन। इसमें क्या है, ऑस्टियोब्लास्ट। ऑस्टियोब्लास्ट मतलब क्या होता है कि बोन का फॉर्मेशन जो करता है वो किसके द्वारा होता है, ऑस्टियोब्लास्ट बोन का डायरेक्ट फॉर्मेशन करता है। इसमें कोई भी कार्टिलेज बनने की ज़रूरत नहीं है। तो इसमें कौन, इसका एग्जाम्पल क्या है, flat bone of the skull और क्लेविकुलर, ठीक है। अगर कोई पूछेगा कि इंडोकॉन्ड्रियल ऑसिफिकेशन का ये एग्जाम्पल क्या है, तो एक्सियल और अपेंडिकुलर स्केलेटन, ठीक है। और पूछेगा कि इंट्रामेम्ब्रेनस ऑसिफिकेशन का एग्जाम्पल क्या है, तो flat bone of the skull and clavicular.
चलिए हम ये ये कुछ पीरियड जानते हैं, ठीक है, जैसे कि germinal period, embryonic period, fetal period. तो ये इसमें क्या होता है, तो जो जर्मिनल पीरियड है ना, इसमें मेनली क्या होता है, ओवा स्पर्म से मिलता है और जायगोट को फॉर्मेशन करता है। तो ये जर्मिनल पीरियड कितने वीक से कितने वीक तक रहता है, तो जर्मिनल पीरियड दो जीरो से दो वीक तक रहता है। फिर आता है एम्ब्रियोनिक वीक, इसमें क्या होता है, एम्ब्रायो का बनना स्टार्ट होता है, जायगोट से एम्ब्रायो का बनना स्टार्ट होता है। तो ये पूरी तरह एम्ब्रायो कब बन जाता है, थ्री वीक से लेकर एट वीक तक, ठीक है। अब आता है फीटल पीरियड, जिसमें क्या होता है, फीटस का development होता है। तो ये मेनली नाइन वीक से बर्थ तक होता है, ठीक है। चलिए अब आते हैं, क्या देखते हैं, सेंटर ऑफ ऑसिफिकेशन। तो क्या कह रहा है कि जब फीटल पीरियड का बिगनिंग होता है, फीटल पीरियड तो आपको बता दिए थे कितना से कितना वीक होता है, नाइन वीक से बर्थ तक। तो उसमें क्या होता है, जो मिड शाफ्ट, लॉन्ग बोन के मिड शाफ्ट में जो कॉन्ड्रोसाइट प्रेजेंट है, कॉन्ड्रोसाइट ऐसा सेल जो कार्टिलेज को बनाता है, ठीक है। उससे क्या होता है, प्राइमरी सेंटर ऑफ growth, मतलब growth का वो प्राइमरी सेंटर होता है, ठीक है। वहाँ से क्या होता है, बोन मेनली लंबा होता है, उसका लेंथ बढ़ता है, ठीक है। सेकेंडरी सेंटर कौन सा कहलाता है, जहाँ पर कॉन्ड्रो एपिफाइसिस होता है। कॉन्ड्रो एपिफाइसिस मतलब ऐसा लॉन्ग बोन का सबसे ऊपर वाला पार्ट जहाँ पे कॉन्ड्रोसाइट मतलब कार्टिलेज प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और ये जो सेकेंडरी सेंटर है वो मेनली पोस्ट नेटली होता है। अब क्या कह रहा है, जो ये जो फॉर्मेशन होता है वो डायरेक्ट फॉर्मेशन होता है through out the growth, growth के साथ, जिसको हम जॉइंट development भी कहते हैं। तो ऑसिफिकेशन सेंटर जो प्रेजेंट होता है बर्थ में वो कौन कौन सा होता है, तो डिजिटल फूमर, प्रॉक्सिमल टिबिया, कैल्केनियस और टैलुस, ठीक है। अब इस आगे बढ़ने से पहले एक बार क्या कर लेते हैं, एक बार कर लेते हैं इसका समरी। क्या पढ़ना है कि जब इन यूट्रो पोजीशनिंग, फीटस का कैसा पोजीशन होता है यूट्रस में, तो उसमें क्या होता है, टेम्प्रोरी ज्वाइंट बनता है और मसल में क्या होता है, कॉन्ट्रैक्चर होता है, मतलब डिसफॉर्मिटी जाती है। अगर क्या होगा, लॉन्ग बोन में अगर टॉर्सनल अलाइनमेंट होगा, टॉर्सनल अलाइनमेंट तो थोड़ा सा ट्विस्ट होगा, तो वो मेनली किस में होता है, लोअर एक्सट्रीमिटीज में होता है, अपर में नहीं। तो अगर बच्चा क्या है, फुल टर्म है, तो उसमें अगर हिप में कितना, तो 20 से 30 डिग्री तक क्या हुआ, टॉर्सन हुआ, या क्या हुआ, नी फ्लेक्शन में कॉन्ट्रैक्चर डिफॉर्मिटीज हुई, तो वो क्या होता है, वो ठीक हो जाता है चार से छः मंथ ऑफ एज, मतलब बच्चा के जन्म लेने के चार से छः मंथ में वो ठीक हो जाता है। लेकिन अगर हिप, हिप में क्या है, तो 80 से 90 डिग्री क्या होता है, एक्सटर्नल रोटेशन होता है एक्सटेंशन में, ठीक है। तो इसके कारण क्या होता है, उसका इंटरनल रोटेशन क्या हो जाता है, लिमिटेड हो जाता है जीरो से टेन डिग्री तक, तो वो भी ठीक हो जाता है टाइम के साथ, क्योंकि ये फिजियोलॉजिकल इफेक्ट है और फिजियोलॉजिकल इफेक्ट रिजॉल्व हो जाता है तीन से चार मंथ ऑफ the age में, ठीक है। लोअर लेग में मेनली इनवर्ड रोटेशन होता है, जिसको इंटरनल टिबियल टॉर्सन भी कह सकते हैं। फेस में, फेस क्या होता है, डिस्टॉर्टेस भी कभी-कभी हो सकता है, लेकिन स्पाइन और अपर एक्सट्रीमिटीज लेस अफेक्टेड होता है, ठीक है। अब क्या कह रहा है, growth growth क्या से कौन कौन से फैक्टर से अफेक्ट होता है? तो genetics, nutrition, general health, endocrine status, mechanical force और फ़िज़िकल एज से। ठीक है, इसका जो एनाटॉमिकल रीजन होता है वो वेरी करता है दो एनाटॉमिकल रीजन, और कभी-कभी क्या होता है दो बोन भी एक दूसरे से क्या होते हैं, वेरी करते हैं। ठीक है, जो ऑसिफिकेशन या बोन फॉर्मेशन है वो मेनली दो तरह से होता है, एक तो इंडोकॉन्ड्रियल ऑसिफिकेशन है, एक इंट्रामेम्ब्रेनस ऑसिफिकेशन। इंट्राकॉन्ड्रियल ऑसिफिकेशन में क्या होता है, मेसेनकाइमल सेल क्या होता है, अंडरगो होता है कॉन्ड्रोजेनेसिस, जिसके कारण क्या होता है, कार्टिलेज का फॉर्मेशन होता है, कार्टिलेज से बोन का फॉर्मेशन होता है। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, इसका एग्जाम्पल कौन सा है, तो एक्सियल और अपेंडिकुलर स्केलेटन। लेकिन जो इंट्रामेम्ब्रेनस ऑसिफिकेशन होता है उसमें मेसेनकाइमल सेल से डायरेक्ट क्या होता है, बोन का फॉर्मेशन होता है। उसका क्या एग्जाम्पल है, तो स्कल का जो फ्लैट बोन होता है और क्लेविकुलर। ठीक है, अभी पढ़े थे क्या, प्राइमरी सेंटर और सेकेंडरी सेंटर। प्राइमरी सेंटर कौन सा है, तो लॉन्ग बोन का जो मिड शाफ्ट में जो कॉन्ड्रोसाइट प्रेजेंट होता है, जो मेनली कब होता है, फीटल पीरियड के बिगिनिंग में। ठीक है, और सेकेंडरी सेंटर कहाँ पे होता है, तो कॉन्ड्रो एपिफाइसिस में। ये मेनली बर्थ के बाद पोस्ट नेचुरली होता है। इसमें डायरेक्ट बोन का क्या होता है, development होता है और जॉइंट का development होता है। ठीक है, ऑसिफिकेशन सेंटर अब पर, जो प्रेजेंट होता है बर्थ के बाद या पर, बर्थ के समय, वो कौन कौन सा होता है, डिजिटल फेमुल। ठीक है, मतलब थाई का जो डिजिटल पाथ होता है, डिजिटल टीबिया, ठीक है, कैलकेनियस और टेलोस, ये सब क्या होता है, मेन ऑसिफिकेशन सेंटर होता है। चलिए अब हम लॉन्ग बोन का क्या देखते हैं, एनाटॉमिकल लोकेशन देखते हैं कि कहाँ कहाँ पर से लॉन्ग बोन का मेनली development होता है। इससे पहले एक पिक्चर को देखते हैं। ठीक है, जैसे कि ये क्या है, ये एक लॉन्ग बोन है, तो इसमें कौन कौन सा एरिया किसको क्या कहते हैं, तो ये जो ऊपर वाला एरिया है, जो स्पॉन्जी पाथ है, इसको कहा जाता है इपीफाइसिस, दोनों तरफ होता है। ठीक है, जैसा कि आप देख रहे हैं इपीफाइसिस और डाईफाइसिस, डाईफाइसिस ये शाफ्ट है जहाँ पे मेडुलरी कैनाल ये सब प्रेजेंट होता है। ठीक है, तो इसके बीच में सेपरेट एक करवाता है, उसको कहते हैं मेटाफाइसिस। इसको मेटाफाइसिस, इसको एपिफाइसिस और ये लॉन्ग बोन को क्या कहते हैं, डाईफाइसिस। ऐसे इधर भी होता है, ये है एपिफाइसिस, बीच में जो दोनों को सेपरेट कर रहा है उसको कहते हैं मेटाफाइसिस और ये लॉन्ग बोन को कहते हैं डाईफाइसिस। ठीक है, अब होता है पेरिकॉर्डियल लिंक। तो ये जो साइड में है ना, ये होता है पेरिकॉर्डियल लिंक। ये क्या करता है, इसका मेनली development करता है डायमीटर वाइज, और ये जो एपिफाइसिस ये सब है ये development करते हैं लॉन्गिट्यूडनल वाइज। ठीक है, चलिए अब वापस आते हैं। तो अब सब जानते हैं क्या है ये जो फाइसिस है, फाइसिस मेनली क्या किसको कहते हैं, तो फाइसिस का मतलब होता है growth प्लेट जो लोकेटेड होता है बोन के एंडिंग में। ठीक है, तो इपीफाइसिस, इपीफाइसिस क्या होता है, सेकेंडरी ऑसिफिकेशन सेंटर। आपको पता है secondary ossification centre mainly birth के बाद होता है। इसमें क्या होता है, लॉन्ग बोन का development होता है, सॉरी जॉइंट का क्या होता है, development होता है। ठीक है, मेटाफाइसिस, मेटाफाइसिस आपको बताया था क्या था, तो जो डाईफाइसिस सॉरी जो इपीफाइसिस और डाईफाइसिस के बीच में एक प्लेट होता है जो सेपरेट करता है एपीफाइसिस को डाईफाइसिस से, उसको कहते हैं मेटाफाइसिस, ठीक है। तो मेटाफाइसिस का क्या काम है? तो मेटाफाइसिस क्या करता है, पाया जाता है कहाँ पर? Adjacent to the physis on the side away from the joint. ये ज्वाइंट से क्या होता है, थोड़ा दूर रहता है, सही बात है, एपिफाइसिस से नीचे रहता है। डाईफाइसिस ये सेंट्रल पार्ट है जिसको शाफ्ट भी कहा जाता है बोन का, क्या? शाफ्ट। पेरिकॉर्डियल लिंक जैसा कि बताया इसमें क्या होता है, ब्लड वेसल से सब प्रेजेंट होते हैं और ये मेनली ए पोजिशनल growth कहता है। ए पोजिशनल growth का क्या मतलब होता है, ये साइड वाइज growth करता है। अब साइड वाइज growth कहने का क्या मतलब है, ये लॉन्गिट्यूडनल नहीं, डायमीटर वाइज, ये मतलब ये मोटा करने का काम करता है, लंबा करने का नहीं, ठीक है। चलिए अब अगले पीपीटी में आते हैं। क्या कह रहा है, जो पेरिकॉन्ड्रियल लिंक है ना वो सराउंड करता है फाइसिस को, ये तो पता चल गया। अब जो पेरिकॉन्ड्रियम है, ये डिफरेंसेस बता रहा है कि क्या डिफरेंस होता है पेरिकॉर्डियल लिंक, पेरिकॉर्डियम और पेरिस्टोनियम में, ठीक है। तो जो पेरिकॉर्डियल लिंक होता है वो सराउंड करता है फाइसिस को, पेरिकॉन्ड्रियम इपीफाइसिस को, ठीक है। और जो पेरिस्टोनियम है वो मेटाफाइसिस और डाईफाइसिस को। समझ में आया? फिर से बताती हूँ। जो पहले एक बोन का पिक्चर बना लेते हैं, ठीक है, ताकि समझने में ईजी हो, ठीक है। तो जो पेरिकॉर्डियल लिंग है वो किसको करता है, पेरिकॉर्डियल लिंग है वो ईपी वो फाइसिस को करता है, ठीक है। पेरिकॉर्डियल लिंग। जो पेरिकॉर्डियम है वो ईपीफाइसिस को, ये ईपीफाइसिस है। और जो पेरिस्टोनियम है वो सराउंड करता है मेटाफाइसिस को और किसको, मेटाफाइसिस को और डाईफाइसिस को, इसको सराउंड करता है, ठीक है। और क्या में हेल्प करता है, तो सरकम सरकमफेंशियल growth या एपोजिशनल growth, जो जैसे कि मैंने पहले बताया था, ठीक है। अगर बता रहा है कि कहाँ पर बोन बिना फाइसिस का होता है, तो कौन कौन सा वो एरिया है, पेल्विस, स्कैपुला, कार्पेल, टार्सल। जो growth कर, कैसे करता है, तो ए पोजिशनल बोन growth करता है, मतलब फाइसिस में लॉन्ग लॉन्गिट्यूडनल होता है, लेकिन ये जो एरिया है उसमें कैसा growth होता है, ए पोजिशनल बोन growth होता है। अदर बोन जो कौन कौन सा है, मेटाकार्पल, मेटाटार्सल, फेलेंजेस, स्पाइन, ये भी ग्रो करता है कैसे, ए पोजिशनल से और इंडोकॉन्ड्रियल ये ऑसिफिकेशन से। इंडोकॉन्ड्रियल ऑसिफिकेशन जैसा कि आप पहले बताया, इसमें क्या होता है, पहले कार्टिलेज बनता है फिर बोन का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। चलिए अब आते हैं, जैसे कि ये डायग्राम मैंने पहले ही बता दिया था, ठीक है। ये बता रहा है, ये ये वाला जो पाथ है ये क्या बताना चाह रहा है कि अगर बोन का एक पाथ काटेंगे उसके अंदर देखेंगे तो क्या मिलेगा, ऊपर में कॉम्पैक्ट बोन मिलेगा, उसके अंदर क्या होगा, मेडुलरी कैनाल रहेगा। देखिए जो ऊपर ये एपिफाइसिस में है उसमें स्पॉन्जी बोन होता है और जो डाइफाइसिस है उसमें क्या होता है, कॉम्पैक्ट बोन होता है। तो यहाँ तक समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अब इसका एक पाथ काटे हैं, ठीक है, एक पाथ काटे तो उसमें ऊपर में क्या है, कॉम्पैक्ट बोन है, ये तो पता है। अंदर में क्या है, मेडुलरी है, कैनाल है, ठीक है। मेडुलरी कैनाल के अंदर क्या होता है, तो जब उसको क्रॉस सेक्शन काटेंगे तो उसमें क्या मिलेगा, हैवर्सियन मिलेगा, हैवर्सियन कैनाल। पूछते भी हैं हैवर्सियन कैनाल कहाँ प्रेजेंट होता है, तो बोन में प्रेजेंट होता है, ठीक है। चलिए ये तो समझ में आ गया। अब आते हैं important growth and development milestone, ये तो शॉर्टकट में पढ़ लिया। अब चलिए थोड़ा बुक से पढ़ लेते हैं। चलिए बुक देखते हैं क्या क्या कवर कर लिया हमने बुक में, कि ये लॉन्ग बोन के इतने पार्ट में डिवाइड होता है, फाइसिस, एपिफाइसिस, मेटाफाइसिस, डाइफाइसिस और पेरिकॉन्ड्रियल लिंक। फाइसिस मेनली क्या होता है, growth प्लेट होता है जो बोन के एंडिंग में पाया जाता है। एपिफाइसिस ये मेनली सेकेंडरी ओसिफिकेशन सेंटर में पाया जाता है और ज्वाइंट development में हेल्प करता है। सेकेंडरी ऑसिफिकेशन सेंटर कब होता है, तो बर्थ के बाद होता है, ठीक है। और प्राइमरी तो फीटल पीरियड में, फीटल पीरियड कब होता है, नाइन वीक से बर्थ तक जो क्या होता है, development होता है फीटस का, ठीक है। मेटाफाइसिस तो वो एजेंट साइड का क्या करेगा, development करेगा। डाइफाइसिस मेनली किसको कहते हैं, तो शाफ्ट ऑफ the bone को कहते हैं जो सेंट्रल पार्ट होता है। Perichondrial ring appositional growth, appositional growth कहने का क्या मतलब है कि वो डायमीटर को बढ़ाता है, ठीक है। यहाँ तक तो हमारा समझ में आ गया अच्छा से। बुक भी कवर होते जा रहा है, पीपीटी भी कवर होते जा रहा है। चलिए अब आगे पढ़ते हैं। क्या कह रहा है कि जो आर्टिकुलेट कार्टिलेज है, कौन सा cartilage, articular cartilage. Articular cartilage वैसा कार्टिलेज जो जो ज्वाइंट को जोड़ता है, ठीक है। वो क्या कंट्रीब्यूट करता है, वो कंट्रीब्यूट करता है growth ऑफ the epiphysis. किसको, तो याद रखिएगा growth ऑफ the epiphysis, ठीक है। अब क्या कह रहा है, जो पेरिकॉन्ड्रियल लिंग है वो सराउंड करता है फाइसिस को। याद रखिएगा कैसे, पेरिकॉन्ड्रियल पी से स्टार्ट कर होता है, किसको सराउंड करता है, फाइसिस को, ठीक है। और जो पेरिकॉन्ड्रियम, जो पेरिकॉन्ड्रियम है वो किसको करता है, तो इपीफाइसिस या पेरिएस्टोनियम को, सॉरी इपीफाइसिस को, ठीक है। और जो पेरिएस्टोनियम है वो किसको सराउंड करता है, मेटाफाइसिस और डाइफाइसिस को। तो इसका एक कोड बना लेंगे कि थ्री पी होता है जो मेनली सराउंड करता है, one P, two P, three P. पहला पी को कहते हैं पेरिकॉर्डियल लिंक, दूसरा पी को कहते हैं पेरिकॉर्डियम और तीसरा पी को कहते हैं पेरियस्टीनियम। जो पेरिकॉर्डियल लिंक होता है वो फाइसिस को सराउंड करता है, ठीक है। और जो पेरिकॉर्डियम है वो इपीफाइसिस को सराउंड करता है, इपीफाइसिस को, ठीक है। और जो लास्ट पेरिस्टोनियम है वो मेटाफाइसिस और डाइफाइसिस को सराउंड करता है। और सराउंडिंग क्यों करता है, ताकि उसका क्या हो, ये डायमीटर में उसका क्या कर हो, growth हो, ठीक है। growth बढ़ाने के लिए, डायमीटर से growth बढ़ाने के लिए, सरकमफ्रेंशियल growth बढ़ाने के लिए होता है, ठीक है।
अब कह रहा है कि बोन जिसमें फाइसिस नहीं हो, वो कौन कौन सा बोन होता है? तो वो बोन कौन कौन सा होता है? पेल्विस, स्कैपुला, कार्पेल और टार्सल। ये भी हेल्प करता है ए पोजिशनल बोन growth में, ठीक है। अब क्या सा आ रहा है? अदर बोन जैसे कि मेटाकार्पेल, मेटाटार्सल, फैलेंजेस, स्पाइन, ये भी क्या करता है? ग्रो करता है, कंबाइन करके क्या फॉर्मेशन करता है? ए पोजिशनल या इंडोकॉन्ड्रियल ऑसिफिकेशन। इंडोकॉन्ड्रियल कॉन्ड्रल ऑसिफिकेशन तो आपको पता है, ये क्या करता है मेनली पहले कार्टिलेज बनाता है, अब कार्टिलेज से ही बोन का फॉर्मेशन करता है, ठीक है। अब देखेंगे growth पैटर्न अपर और लोअर एक्सट्रीमिटीज में। growth पैटर्न क्या क्या में चेक करेंगे? तो अपर एक्सट्रीमिटीज में, लोअर एक्सट्रीमिटीज में और हिप जॉइंट में। तो अपर एक्सट्रीमिटीज में कैसे होगा, मतलब ऊपर वाले एरिया में कैसे होगा? तो लॉन्गिट्यूडनल, मतलब कि लंबाई बढ़ेगी, ठीक है। तो ये कहाँ से होगा? तो फाइसिस से होगा। फाइसिस में कौन कौन सा पार्ट आएगा, कहाँ कहाँ पर ये लॉन्गिट्यूडनल growth होगा? तो वो होगा प्रॉक्सिमल ह्यूमरल में, डिजिटल रेडियल में और अल्नर में, ठीक है। अब लोअर एक्सट्रीमिटीज को अगर चेक करेंगे तो इसमें लॉन्गिट्यूडनल development कहाँ पे होगा? तो नी में, डिजिटल फिमोरल या प्रॉक्सिमल टिबियल फाइसिस में, ठीक है। अगर हिप का देखेंगे तो एसिटाबुलम में होगा, जो मेनली तीन ऑसिफिकेशन सेंटर होता है इसमें, एसिकम, इलियम और पीबिस का, ठीक है। तो यहाँ पर ये growth पैटर्न होंगे। अब क्या कह रहा है? गेट और फंक्शनल मैचुरेशन, तो मेनली ये प्रिडिक्टेबल होता है। अगर कोई फंक्शनल माइलस्टोन तक नहीं पहुँच पाया तो उसको न्यूरोलॉजिस्ट के पास रिफर कर दिया जाता है, ठीक है। आज से पंद्रह मंथ में कैसा हो जाना चाहिए? तो आ, क्या हो जाना चाहिए? जो गेट हो गेट होगा, स्ट्रक्चर होगा, वो वाइड बेस्ड हो जाना चाहिए, हाइपर फ्लेक्शन ऑफ हिप होगा, नी होगा, इनिशियल कांटेक्ट कर सकता है हील से, ठीक है। दो ईयर में क्या होगा? जो वाइड गेट होगा वो ख़त्म हो जाएगा, मेनली आर्म क्या होगा? स्विंग करना चालू कर देगा, इंक्रीज हो जाएगा length of velocity. Third year में क्या होगा? Adult fluid gait pattern start developing, मतलब वो अडल्ट में की तरह उसका स्ट्रक्चर बनना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। सात ईयर सात साल में वो पूरी लगभग एडल्ट की तरह दिखने लगेगा, ठीक है। तो ये माइलस्टोन उसका है, ठीक है। हेड कंट्रोल कितने मंथ में करता है? तीन से छः महीने में। बैठना तो छः से नौ महीने में। क्रॉलिंग रेंगना स्टार्ट कब करता है? तो आठ महीने में। अपने ये खड़ा होना स्टार्ट कब करता है? तो आठ से बारह महीने में। एम्बुलेटिंग अपने से चलने कब से लगता है पूरी तरह फ्रीली होके? तो बारह से अठारह महीने में, ठीक है। अब इवालुएशन ऑफ चाइल्ड अगले वीडियो में लेके आएंगे, तब तक के लिए bye bye, take care, see you.